नेक्स्ट टॉपिक है सतत अवेश वितरन के कारण किसी बिंदु अवेश पर स्थिर विधुत पल तो ये तीन तरीके के वितरन है एक तो है रेखिक अवेश वितरन एक है प्रष्ठ अवेश वितरन और एक है आयतन अवेश वितरन ये रेखिक अवेश ये प्रष्ठ समान गूप से वित्रित होता है एक रेखा मतलब एक तार हम ले ले तो अगर आवेश एक तार पर समान गूप से वित्रित है तो उसको हम कहेंगे रैखिक आवेश और जो तार का रैखिक आवेश घनत तो है वो हम लेंगे lambda which is equal to आवेश upon लंबाई इसके बाद प्रश्ट आवेश वित्रन यहां मैंने आपको कहा कि यदि आवेश एक समान रूप से किसी तार पर वित्रित है यहां पर अगर आवेश एक समान रूप से किसी प्रश्ट पर वित्रित है प्रश्ट मतलब कोई टू डैमेंजनल फिगर हो तो उसको हम क्या कहेंग प्रश्ठ आवेश घनत्व जो है वो equal है सिग्मा यहां रेखे का आवेश घनत्व था which is equal to charge upon length यहां पर प्रश्ठ आवेश घनत्व है which is equal to charge upon area that is सिग्मा और आईतन आवेश वित्रण अगर जो आवेश है किसी आईतन पर समान रूप से वित्रित है तो उसको हम क्या कहेंगे आईतन आवेश वित्रण आईतन का मतलग three dimensional figure जैसे कोई गोला हो गया या कोई इट हो गई तो रेखे का आवेश वित्रण में one dimensional figure पर जो आवेश वित्रित होता है और इसको हम लेंगे लेमडा आवेश वित्रण का मतलग कोई two dimensional जो figure होती है उस पर जो आवेश वित्रण होता है और इसको हम लेंगे सिग्मा सिग्मा मींज आवेश वित्रण और आईतन आवेश वित्रण जब जो चार्ज है पूरे आईतन पर समान रूप से वित्रित हो तो उसको हम कहेंगे आईतन three dimensional figure पर जो वित्रित होता है यहाँ पर आईतन आवेश घनतु लेते हैं रो और रो आवेश बटे आईतन के अब हमें करना क्या है जैसे यह एक पतली तार है इस पर हमें देखना है कि इस पर कितना जो आवेश है वित्रित है और उस पर कितना बल लग रहा है यह एक positive charge है unit positive charge जिसके कारण हमें इसका ज चोटे टुकड़ों में divide कर लिया इस तार की लंबाई है L और चोटे चोटे टुकड़ों पर हमने इसको divide कर लिया माना यह जो एक चोटा सा टुकड़ा है जिस पर हमें बल निकालना है वो है DL तो F is equal to F is equal to क्योंकि हम चोटे टुकड़े की बात कर रहे हैं इसलिए DF हो ज R21 R21 मतला Q0 से उस चोटे से टुकड़े के बीच की जो distance है square और R21 cap जैसा कि मैंने कल आपको बताया था और यहाँ DQ अभी मैंने आपको बताया कि Lambda उसको DQ को हम क्या लिखेंगी रेखी कावेश खनात तो जो है वो Lambda DL तो Q0 बाहर आगया DQ की जगा Lambda DL upon में R21 square और R21 का cap इसको अब हम integration वाले method से solve करेंगे जैसा कि आप 11th class में करी derivation कर चुके हैं तो Q0 अगर हमें F निकालना है तो DF का integral करना पड़ेगा Q0 बाहर 4 pi epsilon 0 बाहर Lambda अंदर R21 R21 square अंदर और यह Lambda का जो हम integral करेंगे वो L के सापेक्ष करेंगे यूँकि Lambda जो है लंबाई होती है तो L के सापेक्ष करेंगे इसलिए साथ में DL और जब integral करते हैं तो limit रखी जाती है तो limit यहाँ पर जितनी तार की लंबाई होगी L जिसे हम 0 to L भी लिख सकते हैं इनके आपको derivation नहीं करने हैं सिंप्ली formula आपको पढ़ने हैं इसी तरीके से अगर प्रश्थावेश वितरन की बात करें तो formula क्या हो जाएगा F is equal to Q0 upon 4 pi epsilon 0 sigma अब Lambda की जगा हो जाएगा sigma R21 cap upon R21 square और Ds क्योंकि अब हम शेत्रफल के सापेक्ष integral करेंगे और limit भी S अगर आइतन आवेश वितरन की बात करें तो F is equal to Q0 upon 4 pi epsilon 0 integral rho अब हम क्यालेंगे rho R21 cap R21 square और अब हम आइतन के सापेक्षक्योंकि integral करेंगे इसलिए Dv और limit भी V तो यह हैं सतत आवेश वितरन के कारण किसी बिंदू आवेश पर स्थिर विधुत बल लो